हाय, आप कैसे हैं सद्‌गुरु? मैं स्काई हूँ, रायन मेरा भाई है। और मैं उस रूपांतरण के बारे में जानना चाहता हूँ जो लोगों में आपके केंद्र में आकर होता है, क्योंकि मैंने उसमें वापस आने के बाद ज़बरदस्त बदलाव देखा।
ये सब किस बारे में है? क्या ये सच है कि इस धरती पर जीवन के विकास की प्रक्रिया में
Of life upon this planet?
क्या आप क्रमिक विकास से सहमत हैं? ठीक है, मैं टेनेसी से आया हूँ तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ। विकास की प्रक्रिया में क्या यह सच है कि इंसान के रूप में हम सबसे ऊपर हैं? हुँ? सभी जीवों में हम सर्वश्रेष्ठ हैं। शायद थोड़ा और करने की ज़रूरत है,
Maybe there's something more to be done.
मगर फ़िलहाल हम सबसे ऊपर हैं। मगर क्या यह भी सच है कि जब लोग कहते हैं
Human beings utter the word human
इंसान, तो हमेशा उनका मतलब होता है कि अरे मैं तो सिर्फ़ इंसान हूँ। इंसान शब्द को हमेशा उसकी सीमाओं से जोड़ा जाता है। बहुत कम लोगों ने मैं इंसान हूँ का उपयोग इंसान की विशालता बताने के लिए किया है। हमेशा इंसान होने की सीमाएँ। तो कहीं ना कहीं हम बुनियादी मुद्दे से चूक गए। मुद्दा यह है, क्या यह सच है कि इस धरती पर हर जीव, एक कीड़ा, एक चिड़िया, एक जानवर, जिनका दिमाग हमसे लाख गुना छोटा है, वे अपनी जीवन प्रक्रिया बड़े अच्छे से चलाते हैं? हेलो, क्या ऐसा है? जब मैं जीवन प्रक्रिया कहता हूँ, हम पैदा हुए वे भी वैसे पैदा होते हैं, हम बड़े हुए वे भी बड़े होते हैं, हमने जीवन चलाया वे भी जीवन चलाते हैं, हमने बच्चे पैदा किए वे भी बच्चे पैदा करते हैं। हम ये सब बड़े झमेले के साथ करते हैं, वे इसे यूँ ही कर लेते हैं। हाँ या ना? हर मामूली चीज के लिए हम बड़ा हंगामा करते हैं, वे आराम से कर रहे हैं। विभिन्न जीने मरने की तमामों प्रक्रियाएँ वे बिना किसी झमेले के कर रहे हैं। हम हर चीज बड़े झमेले के साथ करते हैं। क्या ये बुद्धिमत्ता का सबसे ऊँचा स्तर दिखाता है? हम खुद को सबसे बुद्धिमान मानते हैं और इसमें शक नहीं कि हमारी न्यूरोलॉजिकल प्रक्रिया धरती पर सबसे ज्यादा विकसित है। हाँ, हमारे पास सबसे विकसित न्यूरोलॉजिकल सिस्टम है।
that we must be able to Sense and feel and
तो हमें बेहतरीन तरीके से महसूस करना, अनुभव करना, समझना और व्यक्त करना चाहिए। मगर धरती पर अभी कोई दूसरा जीव इंसान की तरह संघर्ष नहीं कर रहा। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपको एक सुपर सुपर कंप्यूटर मिला है। क्या आप मुझसे सहमत हैं कि यह धरती का सबसे परिष्कृत यंत्र है? आईफोन नहीं, आए। पर अब सवाल यह है कि क्या आपने यूजर्स मैनुअल पढ़ा है? हम्म? बस लोगों ने यूजर्स मैनुअल ही नहीं पढ़ा है, धरती की सबसे जटिल मशीन का, और कैसे भी गलतियाँ करते हुए उपयोग करने की कोशिश कर रहे हैं। हर चीज एक समस्या है। मुझे एक चीज बताइए जिससे इंसान दुखी नहीं है। अगर वे गरीब हैं तो गरीबी से दुखी हैं, आप उन्हें अमीर बना दीजिए तो वे टैक्स से दुखी हैं। अगर पढ़े लिखे नहीं हैं तो दुखी हैं, उन्हें स्कूल में डाल दीजिए, भारी दुख। शादी नहीं हुई तो दुख, उनकी शादी करा दीजिए। मैंने कुछ नहीं कहा, मैंने कुछ भी नहीं कहा।
Okay?
बच्चे नहीं हैं उससे कुछ लोग दुखी हैं, बच्चे हैं हर रोज दुख। तो आप जीवन के हर पहलू से दुखी लगते हैं। तो अगर हम मौत दे दें, क्या आप खुशी खुशी जाएँगे? नहीं, आप दुखी हो जाएँगे। तो मुझे एक चीज बताइए जिससे हम दुखी नहीं हैं। अब लोग फिलॉसफी बनाते हैं जीवन दुख है। नहीं नहीं, जीवन दुख नहीं है, नहीं ये आनंद है। ये तो बस मौजूद है। ये शानदार प्रक्रिया है। अगर आप इसकी सवारी करते हैं तो ये शानदार है। अगर आप इससे कुचले जाते हैं तो ये भयंकर लगता है। तो क्या आप जीवन की लहर पर सवार हैं या इससे कुचले जा रहे हैं?
Of life.
यही सवाल है। तो इसके होने के लिए इंसान को क्या दुख है? माफ कीजिएगा, आपका नाम क्या है? हम्म, स्काई। ओ, आप तो बहुत बड़े हैं।
<laughs> You're a big guy <laughs> Sky.
आप बहुत बड़े आदमी हैं स्काई। आखिरी बार कब किसी ने आपको खंजर चुभोया था? हालाँकि आप लॉस एंजलिस में रहते हैं।
<laughs>
वो बहुत पहले हुआ था।
So I'm saying, I'm asking you,
मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि लोगों के जीवन में कितना दुख असल में बाहर से आ रहा है। जरा सा, बाकी वे खुद पैदा कर रहे हैं। अगर वे बैठते हैं तो दुख, खड़े होते हैं तो दुख, अगर कुछ होता है तो दुख, कुछ नहीं होता है तो दुख।
so what they're suffering,
उनका दुख उनकी अपनी ही मनोवैज्ञानिक प्रक्रिया से है। आपके अपने ही विचार और भावनाएँ, यानी आपके सोचने और महसूस करने का तरीका इतना बड़ा दुख बन गया है। आप कैसे सोचते और महसूस करते हैं, क्या ये आपको तय नहीं करना चाहिए? हम्म?
हेलो? आपके भीतर क्या होता है? क्या उसे आपकी मर्ज़ी से नहीं होना चाहिए? क्या आप मुझे देख सकते हैं स्काई? बताइए मैं कहाँ हूँ? हाथ से इशारा कीजिए मैं कहाँ हूँ? अरे आपने गलत बताया। आपको पता है मैं मिस्टिक हूँ? अब ये रोशनी ये रोशनी मुझ पर पड़ रही है, उल्टा मुड़कर आपके लेंस से गुजरती है, रेटिना में उल्टी छवि बनाती है। आप ये सब जानते हैं, है ना? अभी आप मुझे कहाँ देख रहे हैं? अपने भीतर। अभी आप मुझे कहाँ सुन रहे हैं? अपने भीतर। आपने सारी दुनिया कहाँ देखी है? अपने भीतर। हर चीज़ जो आपको हुई है, पीड़ा और सुख आपके भीतर हुआ है। खुशी और गम आपके भीतर हुए हैं, व्यथा और परमानंद आपके भीतर हुआ है, यहाँ तक कि रोशनी और अंधेरा भी असल में आपके भीतर ही हो रहा है। दुनिया में जो होता है, वो भले ही आपकी मर्ज़ी से ना हो, पर कम से कम आपके भीतर जो होता है, उसे तो आपके हिसाब से होना चाहिए, है ना? तो आपके अंदर जो होता है, वो अगर आपकी मर्ज़ी से नहीं हो रहा तो बुनियादी रूप से हमने जीवन की प्रकृति को नहीं समझा है। उसे बिना समझे, अपने अस्तित्व की बुनियादी चीज़ों को समझे बिना हम जीने की कोशिश कर रहे हैं। क्या यह सच है? मैं आपसे फिर पूछ रहा हूँ, क्या यह सच है कि पीड़ा और सुख दोनों आपके भीतर पैदा होते हैं? उसे बाहर से उकसाया जा सकता है, मगर सारा इंसानी अनुभव आपके भीतर से ही आता है। जो आपके भीतर से आ रहा है, उसे आपके मुताबिक होना चाहिए, वरना आप खुद के काबू से बाहर होंगे।
Otherwise, situation.
तो मेरा पूरा काम और जो चीज़ सिखाई जाती है, उसकी बुनियादी प्रकृति को इनर इंजीनियरिंग कहते हैं। मतलब हमने दुनिया को कई तरह से इंजीनियर किया है, जिसने हमें ज़बरदस्त आराम और सुविधाएँ दी हैं। क्या आप मेरी बात से सहमत हैं कि हम असाधारण सुविधाओं का आनंद लेने वाली सबसे आरामदेह पीढ़ी हैं, जिसकी कोई पीढ़ी कल्पना भी नहीं कर सकती थी? हाँ या ना? जो राजाओं के पास भी नहीं था सौ साल पहले, आज आम लोग उसका आनंद ले रहे हैं, है ना? आप कौन सा रथ चलाते हैं? कितने घोड़े हैं? हाँ। मैं कह रहा हूँ, महाराजा भी 400 घोड़े नहीं चला सकते थे, ठीक है? तो ये सब मानवता पर बर्बाद हो रहा है, क्योंकि लोगों का जीवन का अनुभव बेहतर नहीं हुआ है, क्योंकि आपकी खुशहाली कभी बाहर से नहीं आएगी। बाहर से आप आराम जुटा सकते हैं, सुविधाएँ जुटा सकते हैं, पर खुशहाली पैदा नहीं कर सकते। खुशहाली सिर्फ़ आपके भीतर से पैदा हो सकती है, क्योंकि इंसानी अनुभव भीतर से पैदा होता है। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके अनुभव की प्रकृति क्या है। वो जो भी हो, सुखद या दुखद, दोनों आपके भीतर से पैदा होते हैं। लेकिन अगर आपका खुद पर नियंत्रण है तो आप अपने लिए खुशी पैदा करेंगे या दुख? ज़्यादा से ज़्यादा खुशी। अगर पीड़ा और आनंद में से एक चुनना हो तो आप अपने लिए क्या चुनेंगे? कृपया चुनिए, मैं आपको आशीर्वाद देने वाला हूँ। पीड़ा या आनंद? हाँ, कम से कम अपने लिए तो निश्चय ही सर्वाधिक खुशी। आप अपने पड़ोसी के लिए क्या चाहते हैं, इस पर बहस हो सकती है, इस आधार पर कि उन्होंने आज क्या किया। मगर खुद के लिए जो चाहिए वो सौ फ़ीसदी साफ़ है, है ना? इतनी साधारण चीज़ क्यों नहीं हो रही है?
Simply because this
क्योंकि ये दिमागी गतिविधि क्रमिक विकास की प्रक्रिया में नई है। ये एक नई घटना है। ये बड़ा दिमाग, नई से मेरा मतलब है सिर्फ़ कुछ लाख साल पहले, पर विकास के पैमाने पर यह नई है। तो हमारे पास एक ऐसी बुद्धि है जिसके लिए हमारे पास एक स्थिर आधार नहीं है। आपको यातना देने के लिए किसी और दूसरे की ज़रूरत नहीं है, है ना? आप खुद ही काफ़ी हैं। आपको कोई बाहरी मदद नहीं चाहिए। आप अकेले कहीं बैठकर वहीं नर्क बना सकते हैं, क्योंकि आपकी अपनी बुद्धि आपके खिलाफ हो गई है। आप इसे कई आकर्षक नामों से बुला सकते हैं। आप इसे पीड़ा कहें, डिप्रेशन कहें, तरह तरह के रोगों का नाम दें, मगर दरअसल आपकी बुद्धि आपके खिलाफ हो गई है। एक बार आपकी बुद्धि आपके खिलाफ हो जाए तो कोई नहीं, दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं बचा सकती, क्योंकि हम आपको जहाँ भी ले जाएँ, आप दुखी ही रहेंगे। कुछ लोग सोचते हैं कि एक दिन वे स्वर्ग जाएँगे, वे ठीक से रहेंगे। मैं पूछ रहा हूँ, क्या आपके पास कोई सबूत है कि आप पहले ही स्वर्ग में नहीं हैं और उसे बर्बाद नहीं कर रहे? आपके पास कोई सबूत है? नहीं।
Do you have any proof? No. Maybe you're already in heaven and making a mess out of it.
शायद आप पहले ही स्वर्ग में हैं और उसकी दुर्गति कर रहे हैं, क्योंकि अगर आपका दिमाग काबू से बाहर है तो आपको चाहे जहाँ ले जाया जाए, आप उसे खराब कर देंगे, है ना? जरा कल्पना कीजिए, सौ साल पहले लोग इसी जगह पर कैसे रहते थे और आप कैसे रह रहे हैं। उसकी तुलना में क्या शिकायत करने के लिए कुछ है? हेलो? ओह, लेकिन हम हमेशा शिकायत करते रहते हैं। इस धरती पर कोई हमारी तरह भुनभुना नहीं रहा। तो समस्या बाहर की नहीं है, बाहरी हालात ज़रूर हैं। कुछ हालात हमारे मन मुताबिक होंगे, कुछ नहीं होंगे। ऐसा ही होता है। आपके परिवार में चाहे दो ही लोग हों, तब भी क्या हर चीज़ आपकी मर्ज़ी से होती है? नहीं, वो कभी नहीं हो सकती। बाहरी चीज़ें पूरी तरह आपके हिसाब से कभी नहीं होंगी। कुछ हद तक हम इसे संभाल सकते हैं, लेकिन कम से कम जो आपके भीतर होता है उसे तो पूरी तरह आपकी मर्ज़ी से होना चाहिए। अगर अभी आपके भीतर जो हो रहा है वो आपकी मर्ज़ी से हो रहा होता तो आप खुद को सुख के सर्वोच्च स्तर पर रखते या नहीं? उसके साथ बस इतना ही हुआ है।
हालाँकि मौत से भी सामना हुआ, पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि जो आपके भीतर हो रहा है, वो आपकी मर्ज़ी से हो रहा है। कोई जादू नहीं, बस इंजीनियरिंग।